तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी व्यूअर्स का शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे ये मूवी रिकमेंड किया था बहुत पहले, पर कुछ वजहों से मैं इस मूवी को रिव्यू नहीं कर पाया था, पर अभी मैंने फाइनली मूवी देख ली है। अब मुझे ये मूवी कैसे लगी और क्या मुझे ये आपको रिकमेंड करना भी चाहिए या फिर नहीं, यानी कि जिन्होंने नहीं देखा है। तो देखिए, अगर मैं सच बताऊं तो अभी तक मैंने हॉलीवुड की कोई भी ब्लैक एंड वाइट फिल्म कभी नहीं देखी थी। ये एक्चुअल में मेरी पहली फिल्म है जिसको मैंने देखा हुआ है, वो भी ब्लैक एंड वाइट। तो मैं थोड़ा सा अंदर से डरा हुआ था कि भाई एक ऐसी फिल्म जो काफ़ी ज़्यादा पुरानी है, यानी कि 1960 की ये फिल्म है, ऊपर से ब्लैक एंड वाइट फिल्म, और अभी मैंने इतनी सारी फिल्में देखी हुई हैं, तो कहीं मूवी को देखने में शायद वो मज़ा ना आए या फिर स्टोरी बहुत ही ज़्यादा प्रेडिक्टेबल हो जाए, तो उस वजह से मज़ा जो है ना कहीं कहीं पर थोड़ा सा किरकिरा हो जाता है, तो वो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता था, तो उस वजह से डरा हुआ था। पर आप सभी ने मुझे ये मूवी देखने के लिए रिक्वेस्ट किया हुआ था कि ये मूवी अच्छी है, ज़रूर देखना चाहिए, तो मुझे लगा कि हाँ एक बार तो देखना बनता है, चाहे अच्छा एक्सपीरियंस हो या फिर बुरा एक्सपीरियंस हो, वो बात का बात देखा जाएगा। और ये जो फिल्म है ना, ये फिल्म मुझे एक खुली किताब की जैसी लगी। तो ऐसे में ये खुली किताब आपके किस काम की काम की है या फिर नहीं, चलिए इस बारे में बात करते हैं। Welcome to Gx Psycho. तो देखिए, यहाँ पर इस मूवी को लेकर मैं आपको कोई भी जानकारी नहीं देने वाला हूँ, क्योंकि वो स्पॉयलर्स में आएगा और मैं आपको स्पॉयलर्स देना नहीं चाहता, क्योंकि उससे हो सकता है कि आपका इसको, इस फिल्म को देखने का मज़ा बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। क्योंकि देखिए, अभी इस टाइप की बहुत सारी फिल्में आ चुकी हैं, मतलब उसी स्टोरी जो इस फिल्म में हमें देखने को मिलती है उसी को आधार पे अगर हम मान के चलें तो ऐसे में अगर मैं आपको कुछ भी बातें बताता हूँ तो हो सकता है कि उससे आपको फिल्म देखने में वो मज़ा ना आए, या फिर हो सकता है कि आपका एक तरीके से मज़ा ख़राब हो जाए, तो वो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता। मैं बस इस फिल्म को लेकर यही बात बोलूँगा कि जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि ये फिल्म मुझे एक खुली किताब की तरह लगी, जहाँ पर सभी जो सारी चीज़ें हैं एक तरीके से हमारे सामने रखी गई हैं, कुछ भी इस फिल्म में छुपाया नहीं गया है। और वही मुझे इस फिल्म की बहुत ही ज़्यादा खास बात लगी, क्योंकि यहाँ पर इस फिल्म में सब कुछ हमारे सामने ऐसे रख दिया गया है कि कुछ यहाँ पर छुपा हुआ नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी ये फिल्म में मन लगता है देखने में। जब आप फिल्म को देखोगे तो ये फिल्म एक तरीके से मज़ेदार लगने लगती है, फिल्म थोड़ा भी बोर नहीं करती है, या फिर हमको मालूम भी रहता है कि फिल्म में हमें क्या देखने को मिल सकता है। एक तरीके से प्रेडिक्टेबल मूवी है अभी के वक्त के हिसाब से देखा जाए तो, लेकिन इसके बावजूद भी फिल्म में जिस तरीके से सस्पेंस मेंटेन किया गया है, जबकि फिल्म में सस्पेंस है नहीं है, लेकिन फिल्म का जो बैकग्राउंड म्यूजिक है जो कि धीमा धीमा बजता रहता है पूरी फिल्म में, और उसकी वजह से जो एक टेंशन का माहौल क्रिएट हो जाता है। उसके अलावा जो हमें दो कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं इस फिल्म में और उनकी जो सिचुएशंस है, जिस तरीके से उनको दिखाया गया है, उनके सिचुएशंस को दिखाया गया है, और ये बैकग्राउंड म्यूज़िक तो उसमें जान डालने का ही काम करता है। तो उस वजह से ये फिल्म बिना सस्पेंस के भी सस्पेंस क्रिएट करने लगती है, और ना चाहते हुए भी ये फिल्म ज़्यादा मज़ेदार होती चली जाती है और फिल्म देखने में वाकई में मज़ा आने लगता है।
साथ ही साथ मुझे यहाँ पर एक्टिंग बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगा दोनों का ही, लेकिन जो नॉर्मन बैट्स का जो कैरेक्टर है यहाँ पर वो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि उस कैरेक्टर को मतलब समझना ही बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। वो कब मतलब वो, वो जो कैरेक्टर है कब सीधा सीधा साधा हो जाता है, कब उसके कैरेक्टर में बदलाव आने लगता है। तो उस उस कैरेक्टर को जिस तरीके से उन्होंने निभाया है नॉर्मन बैट्स का कैरेक्टर, वो वाकई में कमाल का है और मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया ये कैरेक्टर। और इसी वजह से ये फिल्म जो है वो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार लगती है, काफ़ी ज़्यादा एंजॉय भी आप करोगे, क्योंकि यहाँ पर सारी चीज़ें जो है उसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको लगे कि हाँ भाई कुछ नया है, कुछ अलग है, लेकिन इसके बावजूद भी ये फिल्म बांधे रखने में कामयाब हो जाती है। चाहे बात हो फिल्म का प्रेजेंटेशन, चाहे बात हो फिल्म की स्टोरी, या कि इसके अलावा बात हो एक्टिंग की, या फिर बात हो बैकग्राउंड म्यूज़िक की, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है अभी के वक्त में भी। और मैं हैरान हूँ कि उस वक्त की फ़िल्म जब मैं आज देख रहा हूँ तब भी ये फ़िल्म मुझे उतनी ही ज़्यादा पसंद आ रही है। हालांकि कुछ लोग इससे एग्री नहीं करेंगे, मैं मानता हूँ, क्योंकि अभी इतनी सारी फ़िल्में उसी तरीके की बनी हुई हैं और शायद उसमें से काफ़ी ज़्यादा फ़िल्में हो सकता है कि आपने देख भी ली हों, तो उस वजह से हो सकता है कि यहाँ पर हमारे विचारों में थोड़ा सा मतभेद हो जाए। पर अगर आपको मिस्ट्री थ्रिलर या फिर मर्डर मिस्ट्री कुछ ऐसी मूवी देखने का बहुत ही ज़्यादा शौक़ हो तो ये फ़िल्म आपके लिए है। भले ही ये फ़िल्म पुरानी हो पर मज़ा आपको आज ही के ज़माने का जैसा मिलेगा। तो उसी वजह से मैं ये फ़िल्म आपको रिकमेंड करता हूँ, आपको एक बार ज़रूर देखना चाहिए। फ़िल्म आपको मज़ा ज़रूर देगी, फ़िल्म आपको बोर बिल्कुल भी नहीं करेगी। मेरा एक्सपीरियंस अच्छा रहा इस मूवी को लेकर, मैंने जितना नहीं सोचा था उससे कहीं ज़्यादा इस मूवी ने मुझे दिया और मुझे लगता है कि आपको भी वही मिलेगा। और ये फ़िल्म हिंदी में भी अवेलेबल है, तो अगर आपके पास वक्त है, अगर आप इस मूवी को देखना चाहो तो देख सकते हो। ये फिल्म आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगी, बस कुछ ज़्यादा मत सोच लेना। हालांकि ये फिल्म एक्टिंग के मामले में या फिर कहानी के मामले में या फिर जो भी मैंने आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं उसके मामले में आपका दिल ये जीत ही लेगी। और मैं क्या ही बोलूँ। और बाकी जाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जोहार।